तो बाई का जब भी आप बाई का जब भी इंजिन बांद रहे हैं या थे इंजिन का कुछ काम कर रहे हैं तो आप जरूर सी थ्रोटल बोडी का क्लेनिंग जरूर करिए तो इस वीडियो पर बताएंगे कि थ्रोटल बोडी कौन सा क्लेनर में क्लेन करने चाहिए और किस तरह क क्या क्या चीज खोलने पड़ता है यही इस वीडियो में बताएंगे तो आपना जब भी इंजिन बनाए या तो थ्रोटल बड़ी का सिक्नल यहां पर बोड़ी पर आए एरर कोड आए तो आप थ्रोटल बड़ी जरूब क्लेंड करिए तो इस वीडियो को देखते रहे हैं मै इस से पहले मैं इसको क्लेंड करूंगा यह देखिए देख पार है यह थ्रोटल बड़ी इसको क्या करना है बाहर की साइट थोड़ा से अच्छी से ताड़ बगर ऐसे इसको साप कर देना है क्योंकि थ्रोटल क्लीनर जो होता है यह कफी ज्यादा लग जाएगा इसके वज बूलना है क्योंकि मेरा पास में है अपने को पास में भी रहना चाहिए तो इसको खोल लेना है यह कितने कछड़ा भरा हुआ और इस पर भी कफी ज्यादा कछड़ा है है यह दिखिए तो यह अंदर की और यह क्लीनर करने के लिए यह थ्रोटल बड़ी च्लीनर आप देखेला वीडियो बना रहे हैं इसके थोड़ा सा कितना क्लीन हो गया इस जगब दूसरा क्लीनर से इतना क्लीर नहीं होता है इस तरह आपको क्लीन कर लेना है और स्लाइडर जो होता है इसका यह बीए सीच ग्लेमर का है हमारा क्योंकि इसमें जाड़ा इस्यू इसी में रहता है देखिए यहां पर कितना काला डश निकला ना तो यह हुआ क्लियर इसका बहुत अच्छा काम करता है यह क्लीनर क्लियर हो जाए दो इसको भी अच्छी तरह से घुमा फिर आखिर के इसको कर लेना आपको और साप कपड़े से एक बार पोच लेना है इसको हमारा लगता खतम हो लिया है कि देखिए कितना डश निकला यहां देखिए पूरा बिल्कुल काला आई दम निकल रहे हैं देखिए अच्छा से क्लीन हो गया है कि अच्छा से यूज मत करिए क्यूंकि फ्रोट्र वड़ि से क्यूंकि छोटा च्छोटा वर्ण बगए होता है और ICO जो फाल्फ होता है ये अच्छी तरह से साफ हो गया तो इसी तरह ठोटल बड़ी का क्लेनिंग का प्रोसेस ही होता है बाकी आप गाड़ी पे भी लगा करके जैसे गाड़ी पे लगा हुआ ये साइट खोल करके अप ठोटल स्टार्ट करके भी कर सकते हैं वो ऐसा भी व वीडियो आपको मिल जाएगा कि बाइक पर लगा हुआ रहेगा और कैसे वास करना है तो मेरे चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें